हेलो यार guys, welcome back to this channel. So guys कैसे हो? I hope आप सभी लोग बढ़िया ही होंगे। गाइस आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया वीडियो लेके आ चुका हूँ। इस वीडियो में गाइस आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अब अपने Redmi 10 Prime phone में display fingerprint lock setting को किस तरीके से ऑन करो और आप अपने फ़ोन की डिस्प्ले पर fingerprint lock किस तरीके से लगाओ। गाइस ये जो फ़ोन है, इस फ़ोन में गाइस आपको जो साइड पावर बटन होती है वहाँ पर fingerprint का सेंसर मिलता है, लेकिन गाइस यहाँ पर इस फ़ोन में आपको एक और सेटिंग मिल जाती है जिससे आप यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से display fingerprint lock लगा पाओगे और उसका यूज़ कर पाओगे। आज के इस वीडियो में आपको वही सेटिंग बताने वाला हूं और यहां पर लाइव display fingerprint lock लगा के दिखाने वाला हूं। सो इस वीडियो को पूरा फुल वॉच कीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब किया बेल नोटिफिकेशन पे आल पे प्रेस कर दीजिएगा। आपको यहाँ पर display fingerprint lock लगाने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन की सेटिंग को यहाँ पर कुछ इस तरीके से ओपन कर लेना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, तो आपको सिंपली से पहले तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको एक फर्स्ट नंबर पे ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। स्क्रीन लॉक पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर क्या करना है, आपने जो भी यहाँ पर पहले पासवर्ड पैटर्न या फिर जो भी लॉक सेट किया था वो दे देना है। देने के बाद गाइस आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा, तो आपको टर्न ऑफ स्क्रीन लॉक पे क्लिक करके यहाँ पर ओके कर देना है। इससे क्या होगा गाइस, आपने पहले यहाँ पर जो भी लॉक सेट किए होंगे वो सिंपली से यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, हट जाएंगे। इसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस आपके फ़ोन की सेटिंग को फिर से ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा थीम्स का, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे यहाँ पर थीम्स पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली से ऊपर सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आपको सिंपली से कुछ इस तरीके से display fingerprint सर्च कर देना है। आप जैसे display fingerprint lock search करोगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी थीम मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर कोडेक्स यूआई की एक थीम मिलेगी, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। हो सकता है कि कोडेक्स यूआई की थीम ना मिले और कोई थीम मिल जाए, तो गाइस आपको सिंपली देख लेना है उस थीम में fingerprint का सेंसर है या नहीं, और गाइस उसे यहाँ पर सिंपली से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर गाइस आपको डाउनलोड का बटन आएगा, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद गाइस आपको ये जो टिक है इसे गाइस ओनली यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर रहने देना है और यहाँ पर होम स्क्रीन सिस्टम आइकन सबसे हटा देना है। और यहाँ पर आपको सिंपली से जो अप्लाई वाली बटन है इस पर क्लिक करके यहाँ पर अप्लाई कर देना है। आप जैसे अप्लाई करोगे तो आपके फ़ोन के डिस्प्ले पर यहाँ पर fingerprint lock लग जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है गाइस, इसे एक बार ट्राई करके जरूर से देखिएगा। Thanks for watching.